नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ और बिहार के एक बड़ी अपडेट Bihar ssc INTER LEVEL MAINS EXAM को लेकर। चूँकि देखिए प्रीलिम्स की अगर हम बात कर लें तो 2014 से लेकर 2017 तक काफ़ी बार इसको स्थगित किया गया, फिर से एग्ज़ाम लिया गया, रद्द किया गया, बहुत सारी चीज़ें चलती रहीं और इसके एग्ज़ामिनेशन के रिज़ल्ट फाइनली घोषित कर दिया गया कि अब इसका मेंस का एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। लेकिन इसके मेंस के एग्ज़ामिनेशंस को भी लेकर भी संशय बना हुआ है और ये डेट यानी कि तारीख पे तारीख मिलती जा रही है और एक और तारीख मिली है बिहार कर्मचारी चयन आयोग के इस परीक्षा को। तो एडमिट कार्ड कब जारी होगा इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, लेकिन 25 दिसंबर डेट याद रखिएगा। इसके बारे में जो ऑफिशियल अपडेट आया है उससे मैं आपको अवगत कराना चाहता हूं। लेकिन उससे पहले अगर छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। लगातार ऐसे ही पल पल की अपडेट हम आपके साथ लेकर आ रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से। कल भी मैंने एक अपडेट दिया था जो कि आप लोगों तक पहुंचाया गया था इसके केसेस को लेकर। वो 276 पैनल का जो केस था, क्या कहा गया उसमें, क्या बातें रखी गई, इस वीडियो में बताया गया। और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ऑफिशियली bihar ssc की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके दिखलाना चाहता हूं। जी हाँ दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की वेबसाइट पे ये एडवर्टाइजमेंट संख्या देख सकते हैं, जहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट नोटिस दिया गया है इसके रिगार्डिंग, इसके मेंस एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग। तो आपको यहाँ पे इसको डाउनलोड कर लेना होगा। इसको डाउनलोड करते ही दोस्तों इस पे सारा डिटेल आपको मेंशन किया गया है। देखिए 9/12 के अभी अभी थोड़ी देर पहले अपडेट पे आया है ये। आयोग की आवश्यक सूचना दी गई है दोस्तों यहाँ पे कि विज्ञापन संख्या जो है इसका, इसमें प्र-, प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2014 के मुख्य परीक्षा तिथि 13/12/2020 को निर्धारित की गई थी, जैसा कि आप सभी को पता है। और एल पी ए नंबर दिया गया है यहाँ पे, जो कि पटना उच्च, अ, उच्च न्यायालय के द्वारा ये, अ, इसके बारे में बताया गया कि 8 दिसंबर को न्यायाधीश पारित किया गया था इसके रिगार्डिंग। और 8 दिसंबर को एक अपडेट भी दिया गया था जो कि मैंने कल आपको बताया था दोस्तों, ठीक है। पारित न्यायाधीश और साथ साथ 13/12 को आयोग द्वारा परीक्षा आयोजित किए जाने की अनुमानित अनुमति प्रदान की गई थी। लेकिन यहाँ पे समय कम था, मैंने आपको बो-, बोला भी था कि मात्र 5 दिन है और 5 दिन में ये सारी चीज़ें नहीं हो पाएंगी, तो इसका डेट एक्सटेंड होगा ही होगा। और ये डेट एक्सटेंड कर दिया गया है 13/12 को। अब ये परीक्षा ना होकर अब ये परीक्षा आपका 25/12 को स्थगित किया गया है, यानी कि, यानी कि रखा गया, इसका डेट रखा गया है। परीक्षा का निर्धारित कम से कम 7 दिन पूर्व प्रवेश पत्र। देखिए अब रही बात यहाँ पे इसका जो एडमिट कार्ड है वो 7 दिन पहले आएगा।
यानी कि अगर 25 को एग्ज़ाम है तो सात दिन जस्ट पहले आपको एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। वैसे वेबसाइट पे आप लोग विजिट करते रहिएगा, मैं आपको इंटीमेट कर भी दूंगा कि आप इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे, जितने भी छात्रों का यहाँ पे मेंस का एग्ज़ाम है। दोस्तों, इस परीक्षा से संबंधित अनेक अभ्यर्थी जो है राज्य के बाहर से भी आ रहे हैं वापस और उनको आने में समय लगेगा भी। तो अब ये जो अपडेट है आप लोगों के शेयर करने से ही उन लोगों तक पहुंचेगा। जी हाँ, आप लोग एक भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जितने भी अपडेट है ये सारे अपडेट उन तक पहुंच सके कि उनका 25 को एग्ज़ाम है और वो किसी भी स्थिति में यहाँ पे आ सके, एग्ज़ाम दे सके, अगर वो आउट ऑफ स्टेट रहते भी है तो। इसलिए यह डेट को एक्सटेंड किया भी गया है। यदि परीक्षार्थी के प्रवेश पत्र में कोई त्रुटि है या उसे डाउनलोड करने में कठिनाई है तो समस्याएं, कठिनाइयों, समस्याएं जो है समय समय पर निष्पादन किया जा सकता है। और इस परीक्षा में संबंधित जितने भी अभ्यर्थी हैं राज्य से बाहर से आ रहे हैं वापस अगर, तो उन उनको शामिल करने के लिए आवश्यकता होगी भाई, क्योंकि वो एग्ज़ाम निकाले हैं, मेंस देना चाहते हैं तो ज़रूर पहुँचे यहाँ पर एग्ज़ाम देने। अच्छा, दूसरी तीसरी चीज़ यहाँ पे कही गई है दोस्तों कि तेरह बारह के बाद बीस बारह को रविवार है, जिस दिन कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज का परीक्षा है, इसलिए बीस बारह को सिलेक्ट नहीं किया गया डेट। सत्रह और अठारह को बिहार लोक सेवा की परीक्षा है। अब ये देखिए, सत्रह और अठारह को बिहार लोक सेवा की परीक्षा रखी गई है। पंद्रह बारह और से लेकर तेईस बारह तक विश्वविद्यालयों की परीक्षाएं हैं, जबकि प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा जो है 2014 के कई कॉलेजों को भी परीक्षा केंद्र बनाया गया है, इसलिए इसका डेट निर्धारित जो किया गया है दोस्तों ये पच्चीस बारह किया गया है। ये कारण भी बताया गया है क्यों इसको डेट एक्सटेंड करके पच्चीस रखा गया है, ये सारा डिटेल यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है। तो पच्चीस तारीख का इंतज़ार कीजिए और कंटिन्यूसली पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि ये चीज़ें जो है अब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जो मौका एक बार फिर मिल रहा है उन छात्रों को जो कि छः साल से लगातार इंतज़ार कर रहे हैं, वो मौका चूकना नहीं चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं एक बहुत लंबा समय है इस परीक्षा को लेकर और इस परीक्षा को देना है उनके लिए भाग्यपूर्ण है जो कि लगातार छः साल से इंतज़ार कर रहे हैं इसके एग्ज़ामिनेशन क्लियर करने का। ऑल द बेस्ट है आप सभी को। फिर भी अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और बाकी रही रणनीतियों की कि हम कैसे पढ़े bihar ssc के लिए मात्र इन दिनों में, तो आप हमारे साथ हमारे चैनल YT Education पे भी ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। वहाँ पे एक स्ट्रैटेजी वीडियो दी जाएगी bihar ssc को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आप हमारा ये चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा YT Education। यहाँ पे कल आपको एक वीडियो मिलेगी जहाँ पे bihar ssc को लेकर, जी हाँ, मात्र जो अभी 25 तारीख को एग्ज़ाम होगा उसके रिगार्डिंग एक स्ट्रेटजी वीडियो दे दिया जाएगा कि कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है, क्या सिलेबस है, इन सब के बारे में अपडेट दूंगा मैं, ठीक है। तो कल यहाँ पे ज़रूर मिलेंगे हम आपसे। तो अभी के लिए इतना ही। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, पूछें। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। जी हाँ, टेलीग्राम का लिंक मैंने अबाउट वाले सेक्शन में दे रखा है। दोनों ही चैनल का अलग अलग आपका टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अगर कोई भी डाउट होता है तो ठीक है। और बाकी आप हमारा चैनल जो है education key86 पे जुड़े रहेंगे। यहाँ पे हर वो अपडेट, नौकरी से जुड़े हुए अपडेट आपको दिए जाते हैं जो कि आप तक हम पहुँचा रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से, चाहे वो किसी भी स्टेट से हो, किसी भी राज्य से हो। खासकर बिहार के छात्र अगर हैं आप तो हमारे साथ ज़रूर जुड़ें। यहाँ पे हर वो अपडेट आप तक पहुँचाने का हम पूरा प्रयास कर रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। कोई भी डाउट है तो आप लोग ऑफिशियली वेबसाइट पे जाएं bihar ssc के, वहाँ पे देखें जाकर क्या-क्या चीज़ें हैं। और एक अपडेट और आया था आज के ही अपडेट में, सहायक उर्दू अनुवादक का लेकर, तो इसको भी आप लोग डाउनलोड करके एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। सहायक उर्दू अनुवादक के लिए जिन छात्रों ने आवेदन किए हैं उनके रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ अपडेट दिए गए हैं। देखिए ये वो अपडेट है, यहाँ पर देख सकते हैं। जो भी पद सहायक उर्दू अनुवादक की सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि 25/12 को आयोजित होने वाली प्रारंभिक परीक्षा को अपरिहार्य कारणवश यहाँ पे स्थगित किया जाता है और परीक्षा नई तिथि शीघ्र ही संसूचित की जाएगी। तो ये 25/12 को परीक्षा होनी थी, जो कि bihar ssc INTER LEVEL का जो एग्ज़ाम है मेंस का, वो होगा अब यहाँ पे। तो इसकी परीक्षा भी स्थगित कर दी गई है फिर से एक बार, ये भी स्थगित की गई है। ये भी पुरानी vacancy है, 2019 की ही vacancy है, आपको बता देना चाहते हैं, ठीक है। विज्ञापन संख्या 1 2019 देख रहे हैं। तो ये इसका भी डेट एक्सटेंड किया जाएगा, अब इसका नया डेट बता दिया जाएगा। तो ये एक छोटा सा अपडेट था यहाँ से, जो कि आप उन सभी छात्रों को मैं बता दूं जो कि सहायक उर्दू अनुवादक के लिए आवेदन किए हुए थे। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको वो सारे अपडेट शेयर किए हैं। वीडियो आपको कैसा लगा है लाइक और शेयर करके हमें ज़रूर बताएंगे। धन्यवाद।